मेरी मार्टी मेरा देश कारक्रम के तहट कंपनी बाग इस्तेते शहीद इसमारक नगर निगम में एक कारक्रम का आयोजन हुआ इस दोरान प्रतेक वार्ट से अमरत कलश में एकत्रित की गए मिट्टी और अक्षत बड़े कलश में मिलाए गए अमरत कलश को दिली लेकर जिले की एक टीम जाएगी करता विपत पर कलश को रखा जाएगा नगर निगम शहीद इसमारक पर आयोजित कारक्रम के दोरान मंगलवार को मेरी माठी मेरा देश कारक्रम के तहित मेर विनो दगरवान ने पार्शदों को पंच प्रण की शपद दिलाए पार्शदों ने डोल लगाडों की धाप के बीच अमरित कलश को फूल मालाओं से स्वागत किया आजादी के 75 में अमर्द महुटसप के अंतरगत शहीद इसमारक पार्क पर मेरा माठी मेरा देश आज ये जो घर घर से हमने नगर निकम के हमारे सभी वाड़ों के हमारे मेंबरों ने हमारे अन्य कारेकरताओं ने जो ये माठी का संग्रह किया है और किसी के घर से माठी, किसी के घर से चावल और वो करके यहाँ पर वो सारे कलश पहुचाए गए है आज उसका कारेकरम है और सभी वीरों को, अपने सुतनता सेनानियों को, शहीदों को इसमरन करते वे, नमन करते वे, उनको सरदान जली दी गई और अब ये सारा जितनी माठी और ये कलश इखटे हुए है इन्हे सब को अब यहाँ से चिला दिकारी के माध्यम से लखनों में भेजा जाएगा और वहाँ से ये कर्तब वेपत दिली में इंडिया गेट के पास, वहाँ पर इसका प्रोग्राम है, वहाँ पर इसका इसका इस्तवाल किया जाएगा तो ये पूरे देश से जो ये पूरे वीरों को नमन करते वे, उनको शरदा सुमन अर्पित करते वे जो ये माटी पूरे देश को जोडने के लिए और उन सहीदों को याद करने के लिए, ये किया गाया कारेकरम, ये इससे बड़ी और शरदान जली, हमारे उन वीरों को और इससे बड़ी नहीं हो सकती, ऐसा मेरा मानना है, और एक बार फिर पुना, मैं अपने भारत बाता के उन सभी वीर सपुतों को पड़ा, अपनगर आयुकते अतुर कुमार, उपनगर आयुकते निशा मिश्रा, लेखादीकारी, अरुन कुमार मिश्रा, सायक अभी अंतर रही सहमर, नगर निगम पार्शेदों ने डोल लगाडों की थाप के भी इच स्वागत किया, आप अभगत हैं कि आजादी के 75 वे बर्स में आजादी के अमरित महुत सब के अंतरगत, मेरी माटी, मेरा देश कारेकरम के तहट, नगर निगम के सभी बार्डों से एक एक कलस में मिट्टी, और हर घर से मिट्टी, हर घर से चावल लाया गया है, जिसको यहाँ पर आज अगरिक गण हैं, उनके साथ यहाँ पर एक सेलिब्रेशन किया गया, और यहाँ से इस सारी मिट्टी से हम यहाँ से दो कलस बना के माने जलादिकारी महुते के यह भीजेंगे, वहाँ से यह कलस लखनव होते हुए दिल्ली जाएंगे, और वहाँ पर करतबे पत्थ पर मान पर मिट्टी रहेगी, इस प्रकार सारे देश की मिट्टी से करतबे मार्ग पर एक अमर्दबाट का बनाई जाएगी, उसकी तहब यह कारिक अंखार